भारत के मिशन मून यानि की चंद्रियान तीन ने चांद के साउथ पोल पर लेंड करके एक बहुत बड़ी सफलता हासिल कर ली है आपको बता दें कि भारत एक मात्र ऐसा देश है जिसने चांद के दर्शनी धुरूप पर लेंड किया हो भारत की इस कामियाबी पर लगतार दुनिया भर से भारत को बदाईया मिल रही है लगतार लोग भारत के इस एतिहासिक का उपलब्दी के लिए बदाई दे रहे हैं इसरों की टीम और साथ-साथ भारत के तमाम लोगों के बीच इस वक्त उत्साह का माहुल है लेकिन ऐसे में बड़ा सवाल है कि आकरकार चंद्रयान तीन 14 दिन के लिए जो चांद पर है उस दौरान क्या कुछ काम करेगा साथ-साथ बड़ा सवाल ये भी है कि क्या 14 दिन के बाद प्रित्वी पर चंद्रयान तीन वापस लोटाएगा सबसे पहले आपको बता दे कि चंद्रयान तीन लगतार इसरो को चंद्रयान से तमाम तस्वीरें भेजता रहेगा इसके साथ ही चंद्रयान 3 अपने काम में चांद पर मिट्टी, पानी अन्य चीजों की खोज करेगा साथी ये भी जानकारी आपको बता दें कि चंद्रयान 3 चौदा दिन के बाद वापस भारत या धरती पर नहीं लोटेगा तरह आपको बैचांद पर ही रहेगा और अपना काम करता रहेगा सुनिए क्या कुछ चंद्रयान 3 के काम पर और साथ ये भारत वापस लोटने पर धरती पर वापस लोटने पर पवन के गोयनका ने क्या कहा पावन के गोयनका की बात करें तो यह है आईयन SPAC के च्वेयर परसन है. यह मतारी नख करेंण लेजराशों तो चाहरूं रडि़कार बड़ कि हमेड़ की वियर की बात की चांई। फ्लिस स्क्राष का इन अग्शारारा इन जओक Dadi इन भी रर्वेहरा को च्री Rightsि 2021 ओर वर विन हो वी मूनमेख व evac गला लो बाहुए ऑला ह मूनमेख प्राय Allow अग्ट थर वे एंग अग्र संपिकिन। वारी मूनमे boys इस ख़बर में फिलाल इतन ही ताज अपडेट जहनकारियों के लेवने रहे रहे प्रवेटरिया के साथ. आमस्कार